हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पीयू किचन में। तो आज मैं बनाऊंगी गेहूं के आटे का बहुत ही कुरकुरा और टेस्टी नाश्ता। तो आप इसको झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलते हैं इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं दो कच्ची आलू ले ली हूँ और तीन छोटी प्याज। तो आलू को मैं ग्रेट कर लूँगी। तो यहाँ पर मैं मीडियम वाले ग्रेटर पे ग्रेट कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं आलू को ग्रेट कर ली हूँ। अब मैं आलू के पानी सारा निचोड़ लूँगी ताकि इसमें का स्टार्च निकल जाए। तो यहाँ पर मैं सारा आलू के पानी को निचोड़ ली हूँ। तो यहाँ पर मैं प्याज को लंबे लंबे स्लाइस में कट कर ली हूँ। तो आलू के लच्छे को इसमें मैं डाल दूँगी। तो यहाँ पर मैं सारे आलू के पानी निचोड़ ली हूँ। तो यहाँ एक चम्मच मैं जीरा डाली हूँ इसमें और बारीक कटी तीन हरी मिर्च और बारीक कटी हुई हरी धनिया इसमें डाली हूँ और एक चम्मच कुटा हुआ लाल मिर्च डाल रही हूँ इसमें मैं और एक चम्मच इसमें मैं काली मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। अब मैं इन सभी चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि प्याज के लच्छे अलग हो जाएं। तो ये अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें मैं दो बड़े चम्मच गेहूं का आटा डालूंगी ताकि इसकी बाइंडिंग अच्छे से हो पाए। हमें ज़्यादा आटा नहीं डालना है, उतना ही आटा डालना है जितनी की बाइंडिंग हो जाए। तो अब इसमें मैं आधा नींबू का रस डाल दूंगी, इससे खट्टापन आएगा थोड़ा। अब इसमें मैं स्वाद के अकॉर्डिंग आधा चम्मच नमक डाल दे रही हूँ। तो अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करूँगी हाथों से। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब थोड़ा सा मिश्रण हाथ में लूँगी और अच्छे से इसको गोला बनाऊंगी और हाथों से इसको प्रेस कर दूंगी उंगलियों से और बीच में हमें होल कर देना है। और इसी तरह से मैं सारे नाश्ते को बना लूँगी। तो यहाँ पर मैं तेल को गर्म कर ली हूँ। अब इसमें मैं एक एक नाश्ते डालती जाऊँगी फ्राई होने के लिए। तो हमें इसको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। अब इस नाश्ते को मैं पलट दूंगी और दूसरी तरफ भी फ्राई होने दूंगी। तो हमें इसको उलट पलट के फ्राई करना है और हमें इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। और आप भी इस नाश्ते को झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये हमारा नाश्ता फ्राई हो गया है। तो अब इसको मैं प्लेट में निकाल लूँगी और इसी तरह से मैं सारे नाश्ते को बना के फ्राई कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं ये हमारा गेहूं के आटे का नाश्ता बनके तैयार है। और आप भी इस तरह से गेहूं के आटे का नाश्ता बना सकते हैं। और हमारी वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।